ये खबरे बागी खबरों से जरा हटकर है शुरुआत करते हैं मद्ध्यपदेश की एक अनोखी खबर से एक बॉलिवूड एक्टर और नेता के बेटे और विदेशी बीवी के बीच खर के पालतू कुत्तों को लेकर ऐसा जगड़ा हुआ कि मामला कोर्ट तक पहुँच गया और तलाग की नौबता गई जी हाँ बॉलिवूड एक्टर और मद्ध्यपदेश कॉंग्रस के नेता अजय सिंग के बेटे अरुनोदय सिंग की कनेडियन पत्नी ली एल्टन की अरजी पर जवलपूर हाई कोट में सुनवाई हुई जस्टिस संजयादव और जस्टिस बीके श्रिवास्पव की डिवेजनल बेंच ने भुपाल की कुटुम नयायले से पंदरे दिन में तलाक से संबंदर रेकॉर्ड तलब किया है अरुनोदय और ली एल्टन की शादी नवेंबर साल 2016 में हुई थी और तीन साल के अंदर ही उनके बीच आपसी विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत तलाक तका पहुँची बताया जा रहा है कि अरुनोदय के डौगी और उनकी पत्नी के डौगी की लड़ाई से शुरू हुआ ये विवाद अब अदालत तका पहुँचा है कुछ ही दिनोत में तलाक भी हो जाएगा चीन ने अमेरिकी स्पेस इंडस्ट्री को पीछे छोड़ते हुए एक नई उपलबधी हासिल की है उसने तेरने वाला स्पेस पोर्ट बनाया है यानि ऐसा जहाज जहां से अंतुरिक्ष में जाने वाले रौकेट्स लाँच किये जा सकते हैं इसका उपियोग चीन प्रुशांत महासागर में रौकेट लाँच के लिए करेगा ताकि अपने सैटेलाइट्स को अंतुरिक्ष में कम समय में लाँच कर सके इसका पहला परीक्षन शेडॉंग प्रांथ के तटिये शहर हैयांग के पास समुदर में किया गया इस स्पेस पोर्ट पर छोटे रौकेट बनाएं और सुधारी जा सकते हैं इसे चाइना एरो स्पेस साइंस एंड टेक्नलोजी कॉर्प ने बनाया है ने उस तक पिया रहा हूँ